नमस्कार, लोकसभा चुनाव से जुड़ा capital TV का खास शो 24 करण विपक्ष बेदम देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। कांग्रेस के मैनिफेस्टो में संपत्ति बांटने वाले दावे पर पीएम मोदी ने ऐसा तंज कसा है जिससे पूरा विपक्ष बौखला उठा है। कांग्रेस के तमाम नेता पीएम के इस बयान पर हमलावर है। दरअसल पीएम मोदी ने राजस्थान के बांसवाड़ा में चुनावी रैली को संबोधित करते हुए कहा था कि अगर कांग्रेस सत्ता में आती है तो वो लोगों की संपत्ति को मुसलमानों में बांट देगी, माताओं और बहनों के मंगलसूत्र तक सुरक्षित नहीं रहेंगे। पीएम मोदी के इस बयान से कैसे विपक्ष बेदम है, इस पर चर्चा करेंगे। साथ ही Delhi में कांग्रेस पार्टी की मुसीबत बढ़ती जा रही है। Delhi Congress में जबरदस्त बवाल है। udit raj और कन्हैया कुमार की उम्मीदवारी को लेकर अब तो कांग्रेस के ही नेता सड़कों पर उतर आए हैं। आज कांग्रेस के दफ्तर के बाहर कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने जबरदस्त हंगामा किया, नारेबाजी हुई, बाहरी उम्मीदवार नहीं चलेगा के नारे लगे, udit raj हाय हाय, कन्हैया कुमार हाय हाय के नारे गूंजे। तो कैसे Delhi में कांग्रेस दो फाड़ में बढ़ चुकी है, बताएंगे आपको। चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar और एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
पीएम मोदी की संपत्ति वाले बयान से कांग्रेस पार्टी क्यों बौखला रही है? मैनिफेस्टो में तो जिक्र है ना।
देखिए, बिल्कुल मैनिफेस्टो में जिक्र है और जिस हिसाब से rahul gandhi पिछले दो सालों से एक के बाद एक अनर्गल प्रलाप कर रहे हैं, कभी लंदन में तो कभी यूएस में, कभी चुनाव रैली में, कभी कांग्रेस पार्टी की मीटिंग में, वो हिंदुस्तान को एक रखना ही नहीं चाहते। एक कांग्रेसी लीडर वो साउथ इंडिया में खड़ा होकर के कह रहा है कि साउथ इंडिया को अलग कर दो, और कांग्रेस पार्टी इस तरह की भाषा बोलने वाले कांग्रेस लीडर के ऊपर कोई बात, कोई अफसोस या फिर उसको पनिश तक नहीं करती। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि rahul gandhi ने कांग्रेस पार्टी को पथभ्रष्ट कर दिया है। India is a union of state, Hindustan एक देश भी नहीं है, कई सारे देश हैं। ये तो वामपंथियों की भाषा है। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने इससे कहीं ज्यादा सीरियस पॉइंट को जो है पकड़ लिया है, और वो ये है कि rahul gandhi ने कहा कि हम सत्ता में आएंगे तो दो काम करवाएंगे, एक कास्ट सेंसस करवाएंगे और सारे संपत्ति का भी जो है लेखा जोखा लेंगे।
और उसके बाद उसको हम इक्विटेबली डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। ये किसी सड़े हुए वामपंथी के दिमाग की उपज है कि आप लोगों के गाड़ी कमाई को, मेहनत से जमा किए गए पैसे को, सोने को, चांदी को आप दुनिया के सामने लेकर के आएंगे और उसके बाद आप ये कहेंगे कि गरीबी हटाएगी, जो कहा ना खटाखट खटाखट, तो ये खटाखट खटाखट जो है देश को बर्बाद करने में एक सेकंड नहीं लगाएंगे, क्योंकि दुनिया में इस तरह के पागल लीडर जहां जहां पैदा हुए वो देश तबाह और बर्बाद हो गया।
बिल्कुल, वैसे Congress पार्टी इसको लेकर इलेक्शन कमीशन भी पहुंच गई है और बात सर राहुल गांधी की कर रहे थे तो राहुल गांधी का एक ट्वीट भी सामने आया है। वो कह रहे हैं कि ये क्रांतिकारी मैनिफेस्टो है Congress का, लेकिन पीएम मोदी का ये बयान बताता है कि पीएम मोदी हार से बौखला रहे हैं, डरे हुए हैं।
देखिए, जिस तरीके से राहुल गांधी या पूरी Congress या पूरी विपक्ष, सारा के सारे नेता अब पीएम मोदी के उस बयान के पीछे पड़ गए हैं, ये इस कारण से नहीं है कि पीएम मोदी अगर ये बोल देते कि राहुल गांधी या Congress संपत्ति का सर्वे करवा के सारे लोगों के बीच समान रूप से वितरण करने वाली है, तो फिर इन लोगों को तो खुशी हो जाती।
जी।
वहां एक शब्द आया अल्पसंख्यक, उसमें भी सबसे बड़े अल्पसंख्यक, मतलब अल्पसंख्यकों में बहुसंख्यक, और वो है मुसलमान। तो ये सारे लोग तो मुसलमानों की राजनीति करते हैं। जब ये लोग मुसलमानों के सामने खड़े होकर ये बात बोल रहे थे कि देखो सीएए आ गया, अगर भारतीय जनता पार्टी की फिर से सरकार बनी तो तुम लोगों के वोटर आईडी कार्ड जब्त कर लिए जाएंगे, तुम्हारे आधार कार्ड जब्त हो जाएंगे, तुम यहां के नागरिक नहीं रहोगे। ये कौन सी सच्चाई थी? इस सच्चाई पर इन लोगों ने आपस में चर्चा नहीं किया कि ऐसी बातें नहीं बोलनी चाहिए। जब ये लोग बार-बार कहते हैं कि आगे 2024 में अगर भारतीय जनता पार्टी जीत गई, मोदी प्रधानमंत्री बन गए फिर से, तो आगे चुनाव ही नहीं होगा, संविधान बदल दिए जाएंगे, यहां लोकतंत्र खत्म कर दिया जाएगा, ये सब बोलने में अच्छा लगता है। लेकिन जब इन्हीं की भाषा में जवाब दिया जा रहा तो फिर पीएम मोदी को बोलने लगे आप अल्पसंख्यकों के खिलाफ, मुसलमानों के खिलाफ बात कर रहे हैं। भाई तुम लोगों ने ही ये बात कही है, आज से नहीं, हमेशा से भारतीय जनता पार्टी को हिंदुओं की पार्टी बना के रखा। भारतीय जनता पार्टी ने तो कभी नहीं कहा कि भाई हम हिंदुओं की पार्टी हैं, हम मुसलमानों के खिलाफ बात करेंगे। क्या भारतीय जनता पार्टी के संविधान में लिखा हुआ है कि उसका विचारधारा उसकी क्या है? ये कुछ लिखा हुआ तो नहीं है, और ना पीएम मोदी ने अभी तक ये कहा।
अभी भी पीएम मोदी क्या बोल रहे हैं कि Congress ये चाहती है, Congress ने अपने मैनिफेस्टो में कहा है और इससे पहले Congress के ही प्रधानमंत्री ने कहा था कि इस देश की संपत्ति पर सबसे ज्यादा अधिकार जो है अल्पसंख्यकों का है, मुसलमानों का है। तो उसी का तो जिक्र इन्होंने किया। अब तुम्हें दिक्कत यह हो रही है कि मुसलमानों की बात उठ गई, हिंदू परेशान हो जाएंगे, हिंदू पोलराइज हो जाएंगे, तो तुम मुसलमानों को पोलराइज करो, उसको ध्रुवीकृत करो तो कोई दिक्कत नहीं। अगर हिंदुओं को इकट्ठा करने की कोई बात हो जाए तो तुम्हें परेशानी होगी। इसलिए पीएम मोदी ने थोड़े देर से ये सब बातें की, लेकिन जो की है उससे अब इन लोगों को लगने लगा है 2024, 2029 नहीं, अब दो हज़ार उनचालीस और दो हज़ार उनसठ की बात सोचो। इन्होंने एक लाइन तय कर दी है, अब आगे इससे भी ज्यादा होने वाला है, जिससे इन लोगों की पूरी सियासी रोटी बंद होने वाली है।
बिल्कुल, और इस पे Congress पार्टी जितनी भी सफाई दे दे, पीएम मोदी ने तो पोल पट्टी खोल दी है। लेकिन बात Delhi की करें तो आज Congress दफ्तर के बाहर जो विरोध प्रदर्शन हुआ, क्या अभी ये शुरुआत है? अभी बहुत बवाल होना बाकी है।
बाहर नहीं हुआ, जो वीडियो है उसे गौर से अगर आप देखें तो Congress पार्टी का दफ्तर है और दफ्तर के कैंपस के अंदर तमाम कांग्रेसी वहां पे नारेबाजी कर रहे हैं। और मजेदार बात क्या है, उनको रोकने वाला कोई नहीं। कंटिन्यूअस वो लोग कर रहे हैं, मीडिया वाले आ रहे हैं, सारे लोग कर रहे हैं। और जो पत्रकार वहां पे मौजूद थे उन्होंने बताया कि ये सब तो Congress के अच्छे खासे लीडर्स हैं। क्या कह रहे हैं वो, ये कहां ये कन्हैया कुमार को ले आए, ये बाहरी है, udit raj को ले आए, ये बाहरी है। सबसे पहले विपक्ष बेदम इसी कार्यक्रम में हम लोगों ने चार दिन पहले कहा था कि ये विस्फोटक स्थिति पैदा होगी। अब ये विस्फोटक स्थिति पैदा हो गई। इसका चुनाव पे क्या असर पड़ेगा? सेवन जीरो सेवन जीरो किस लिए, उसको भी समझ लीजिए। अब ये तो Congress के लोग, बड़े बड़े लीडर, वो लोग वहां पहुंचे हैं, ये तो चेहरा है, इनको कोई भेजा होगा, कोई छोटा कार्यकर्ता अपने ही दफ्तर के अंदर घुस के उसके कैंपस में बैठ के पार्टी के खिलाफ, rahul gandhi के फैसले के खिलाफ नारेबाजी कर रहा हो, इसका मतलब है कि Sandeep Diskhit हो, अजय माकन हो, लवली हो, इस तरह के बड़े-बड़े लीडरों का उनको समर्थन है। वन। नंबर टू, ये कन्हैया को जिताएंगे नहीं, हराने के लिए काम करेंगे। तो तीन ही सीट पे आप लड़ रहे हो और इसमें दो सीट के ऊपर आपने ऐलान कर दिया है कि भाई हम तो इन दोनों को हराएंगे, आपके लोग आपको हराएंगे। पिछली बार 22% पर वोट आया था Congress पार्टी को, अब ये लोग आपस में ही एक दूसरे को हराएंगे, तो इसका मतलब इसका असर दूसरे जो बाकी के सीट्स हैं उस पे भी पड़ेगा। वो किस तरीके से पड़ेगा? अरे भाई, जो कांग्रेसी कार्यकर्ता, जो कांग्रेसी लीडर्स वो अपनी पार्टी के उम्मीदवार के खिलाफ लड़ रहे हैं, वो आम आदमी पार्टी का झंडा लेकर के घूमेंगे? कोई अभी तक तो हमको नजर नहीं आ रहा Delhi के अंदर में कि कांग्रेसी लीडर्स जो है वो आम आदमी पार्टी का वो लेकर के जा रहे हैं। कल हम लोगों ने बताया था कि कैसे जब केजरीवाल गिरफ्तार हुआ, दो तीन लीडर वहां पहुंच गए, लवली पहुंच गए, Sandeep Diskhit पहुंच गए, तो Congress कार्यकर्ता ही विरोध करने लग गया, भाई कहां चले गए हो? इसके ये जब तक Delhi में रहेगा तब तक Congress पार्टी रिवाइव नहीं करेगी। ये आत्मघाती फैसला राहुल गांधी ने लिया है, जिसे Congress पार्टी के कार्यकर्ता, ग्राउंड लेवल वर्कर्स, वो आज उन्होंने कह दिया कि राहुल गांधी की बात को हम नहीं मानेंगे।
बिल्कुल, और ये विरोध राहुल गांधी के फैसले को लेकर ही आपने बहुत अच्छी बात कही। लेकिन आज जो विरोध हुआ, इससे पहले भी हमने चर्चा की थी कि परिचय मीटिंग में भी किस तरह से बवाल हुआ था और उस टाइम ये खबर आई थी कि जो बवाल की अपडेट है वो आलाकमान तक पहुंचाई गई है। आज भी बवाल हुआ, राहुल गांधी को पता तो चला ही होगा। क्या राहुल गांधी अपने इन कार्यकर्ताओं को समझा बुझा पाएंगे?
राहुल गांधी राहुल गांधी समझाने की क्षमता नहीं रखते हैं, वो समझा क्या पाएंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जो पहले नेताओं के साथ बैठक में कन्हैया कुमार को बेइज्जत किया गया, Sandeep Diskhit उसमें सामने आए, लेकिन उसके बाद अभी udit raj और कन्हैया कुमार, ये दोनों के खिलाफ कार्यकर्ता Congress के कार्यालय पहुंचे।
जी जी,
अब ये दोनों कैंडिडेट की स्थिति को समझिए कि कितने डरे हुए हैं, कितना डर हो गया है अंदर कि बाहर निकले हमारे कार्यकर्ता जो ऑफिस तक पहुंच सकता है, हमारे बीच ही हमें मार सकता है, पीट सकता है, काला झंडा दिखा सकता है, बेइज्जत कर सकता है, मुंह में कालिक पोत सकता है।
मुंह में कालिख भी पोत सकता है।
ऐसी स्थिति आ गई है क्योंकि कोई भी Congress का बड़ा लीडर जो Delhi में काम कर रहा है, Delhi के लीडरशिप को इस विरोध प्रदर्शन से खुशी हो रही है, दुख नहीं हो रहा। नंबर में बहुत सारे नेता थे, यहां तक कि राहुल गांधी की करीबियों में से एक अलका लांबा भी थी। अलका लांबा के टिकट की भी चर्चा हुई थी। राजकुमार चौहान नॉर्थ वेस्ट Delhi से सात सात बार के विधायक, उनका पूरा नेटवर्क है अभी भी नॉर्थ वेस्ट Delhi में, लेकिन उनको इग्नोर किया गया। अब वो क्या इसके लिए udit raj के लिए काम करेंगे? क्योंकि उनको तो लगता है udit raj को अगर सपोर्ट करते हैं, अगर बाय the way जीत की संभावना नहीं है, जीत जाए तो उनका पूरे परिवार का करियर खत्म, क्योंकि उनका बेटा भी चुनाव लड़ रहा है विधानसभा का, पिछली बार भी वो कैंडिडेट था। तो ऐसी स्थिति में जितने जो बड़े नेता हैं, या Sandeep Diskhit हो, अरविंदर सिंह लवली हो, अलका लांबा हो, यहां जो Congress का नेटवर्क है वो सब इन दोनों के खिलाफ है। कोई जयप्रकाश अग्रवाल के खिलाफ ये गुस्सा क्यों नहीं दिखा रहा? क्योंकि जो स्टेट लीडरशिप था वो भी उनके नाम को इंक्लूड किए हुए था और वहां से भी हरी झंडी उनके नाम पर मिली। लेकिन इन दोनों के लिए स्थिति यह है कि आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता नेता पहले अलग हो चुके हैं, एक भी विधायक है जो इन लोगों के लिए प्रचार नहीं कर रहा। Congress के जो कार्यकर्ता नेता हैं वो इनसे अलग हो गए हैं। तो चुनाव प्रचार में जाएगा कौन, वोट देगा कौन? कन्हैया कुमार बिहार और बेगूसराय से लेकर तो आएंगे नहीं, और नहीं जहां पर ये इतने सालों तक राजनीति करते रहे जेएनयू, वो उनके Lok Sabha क्षेत्र में पड़ता है कि उसके आसपास के नेताओं, कार्यकर्ताओं, अपने लोगों को, दोस्तों को बुला लें। स्थिति ये हो गई है कि ये लोग चुनाव प्रचार के लिए बाहर निकलने से डर रहा है कि कहीं उससे भी बड़ी घटना ना हो जाए। अभी कार्यालय में है, मेरे कार्यालय में घुसेगा, हम लोगों को पीटेगा, बेइज्जत करेगा। अब डर का माहौल Congress के अंदर हो गया है।
कहीं यही सब देख के rahul gandhi की तबीयत ना बिगड़ गई हो। बहुत बहुत धन्यवाद सर आप दोनों का।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो पीएम मोदी के बयान से Congress बौखलाई है, साथ ही Delhi में Congress की मुसीबत बढ़ती जा रही है। Congress पार्टी ने उत्तर पश्चिमी Delhi से udit raj को, तो वहीं उत्तर पूर्वी दिल्ली से कन्हैया कुमार को उम्मीदवार बनाया है, जिसको लेकर Congress पार्टी के अंदर ही विद्रोह बढ़ता जा रहा है। कुछ दिन पहले Congress की परिचय मीटिंग में किस तरह से बवाल मचा था वो हमने आपको बताया था, और आज Congress पार्टी के कार्यकर्ताओं ने बाहरी उम्मीदवारों को लेकर नाराजगी जाहिर करते हुए प्रदर्शन किया है और जमकर नारेबाजी की है। आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।